मैंने अभी अभी ये बंकर बनाया है और ये दो पूरी तरह अंजान लोग कोशिश करेंगे अगले पूरे सौ दिन इसमें गुजारने की अपनी पट्टिया उतार दो यूगो ये है रेन रेन ये है यूगो और ये आज यहाँ पर पहली बार मिल रहे हैं रुको क्या ओ माइगा यह उपर एक बेड है और यहां बेड है और सबसे जरूरी बात यहां है आपके पांच लाग डॉलर यह असली है इसे होना भी चाहिए अगर आप दोनों यहां सौ दिन रहते हो तो इसे रख सकते हो पर अगर कोई एक जाता है तो दोनों को कुछ नहीं हम नहीं जाएंगे तुम्हारे पास हो सकते हैं आधा मिलियन डॉलर वह बहुत सारे पैसे हैं अगर हम हमारा खाना उगा पाए तो सब कुछ सेट है फिलाल तो दोनों घुल मिल रहे हैं पर वो नहीं जानते कि ऐसा ज्यादा वक्त नहीं रहने वाला है तुम पूरे बेवक तुमें चुडेल हो मुझे तुम बिलकुल पसंद नहीं हो हम पहली राग के लिए तैयार हो रहे हैं उमीद है नीचे नहीं गिरेंगे गुड़ नाइट रेंगे यह वक्त हो रहा है वो पता नहोंना मुझे बिलकुल पसंद नहीं है कल हम एक दूसरे को जानते भी नहीं हाला कि ये दोनों अभी-भी मिले हैं लेकिन फिर भी इन दोनों को एक साथ काम करना होगा अगर इन्हें पाच लाग डॉलर्स जीतने हैं तो लेकिन जो भी हो यहाँ पर एक ट्विस्ट होने वाला है मुझे उस चीज को दे कर थोड़ा सा शक हो रहा है ओ हां आखिर वो क् हालत बोरियत से खराब नहीं हुई तो आज तुम क्या करोगे मैं सीखूंगा की गीटार कैसे बजाते हैं रेडियो की क्या ज़रूरत जब मैं खुदी रेडियो बन सकता हूं ये कैसे बजाते हैं अगले सौ दिनों तक मैं स्पैनिश लिखने की कोशिश करूँगी ये बं कल तुम जोरो से खराटे ले रहे थे सौरी ये रपलग्स होते तो अच्छा होता पर कोई बात नहीं अगर रेन ने कभी मुझे परेशान किया तो ये उसे डरा देगा यूँ ये हमारा बाहर का ग्रू है और ये बस सिमिटी है वो देखने में कितना भटा है हे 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 पर क्य और जब वो दस्वे दिन पर पहुंचे तब वक्ता गया था मेरे स्पेशल ओफर का वो ये जी मी है ठीक है शाद वक्ता गया है इस वीडियो का ट्विस्ट दिखाने का यहां दोनों साइड में दो बॉक्सिस हैं यह हमने पहले भी देखा था क्या लगदा इसके अंदर क् एक हैंड स्कानर और दूसरी साइड पे एक और हैंड स्कानर ओ एक और चीज एक वन मिनिट टाइमर है चैनलर चलो शुरू करो अखिरकार जैसा कि आप देख रहे हैं टाइमर अब उल्टी गिंती कर रहा है अगर आप उस टाइमर को कभी भी जीरो पर जाने देते हैं तो आपका पैसा तुरंट आप की लपतों में गिर जाएगा जिससे उस पांच लाग डॉलर के हर एक डॉलर राख हो जाएंगे और अपने पैसों को जलने से रोकने के लिए आप दोनों को मिल कर काम करना होगा ये बहुत आसान है अपने हाथ इन स्कैनर पर रखो और ये कुछ दिनों बाद मिलते हैं अब मैं कभी आराम से सो नहीं पाऊंगा पूरे सौ दिनों के लिए अगर हमने एक बार भी गलती की तो खेल खट में हमें हमारे बेड्स यहां नहीं चिलाने चाहिए मुझे अभी भी सीने पर वजन लग रहा है वो बटन दिन में बस एक ही ब मैं तो डर ही गया था तुछ देर के लिए मेरा दिल तो बैठ ही गया था है राज यह फिर से बजने वाला नहीं है तो और डेली अलाम के बाद ही यूगो और रेन ने अपना फ्री टाइम साथ काम करने के लिए पढ़ने और सीखने में बिताया यह है बीजबूट कैब जल करो पर वो अब भी बहुत फास्त थे यूगो और रेन बस अलाम को रोपने में ही फास्त नहीं थे क्योंकि जो सप्राइज मैंने फ्लोर की नीचे चुपाया था उसे ढूबने में उन्हें सिर्फ तेरा दिन ही लगे क्या वो एक लैच है हमें इस बारे में जानना कोशिश में पूरी तरह से लगगए चालो चलते हैं जैसे एक एक दिन जाता गया वो एक दिन पांच लाग डॉलर जीतने के करीब आते गए अब अब से हर दस्वे दिन मैं उनके पास एक आफर लेकर जाऊंगा और क्यू कि अज देट 20 है नोलन तुम उचे सुन सकते हो आ हाँ, बटन दबाओ, तुम दोनों सच में इसमें माहर हो गए हो, और ये सिर्फ कुछ सेकंड्स में ही कर रहे हो, जिसकी वज़े से मैं सोच रहा हूँ, तुम्हें मिनिट्स की जरूरत है भी या नहीं, हमें पसंद आएगा, हाँ सच में, देखने तुम्हें ये पसंद आता दोनों के पास इस पर हाथ रखने के लिए बस 30 सेकंड होंगे, अगर एक बार भी चूके, तो पांच की जगह साड़े 5 लाग डॉलर्स जल जाएंगे, अहां, सोच के देखते, दाओ पर रखने के लिए बहुत ज्यादा पैसे है, और अब हम टाइमर को कम कर देंगे, और म रुख जाएगा, नोलन, ये आये तुम्हारे पैसे, जैसा वादा किया था, ये रहे आपके 50,000 डॉलर्स, उमीद हैसे आप बाहर ना हो जाओ, जूट नहीं कहूंगा, शायद वो एक गलत फैसला था, नहीं, तुम अभी ऐसा नहीं कह सकते, सच में ये अनोखा फैसला था आपने देखा न, वो एक बार भी हार के करीब नहीं आए, हर दिन वो हैंड स्कैनर के पास 10 सेकंड के अंदर आ रहे थे, रेन हमी सलाम से हार नहीं मानेंगे, अब मुझे यहां बोर नहीं हो रहा, इसलिए तीसवे दिन पर देखते हैं हम मुश्किल को बढ़ा सकते हैं या मेरा ओफर है, पचास हजार डॉलर्स प्राइस पूल में आड़ किये जाएंगे, जो कि कुल मिला के हो जाएंगे छे लाख डॉलर्स, पर उसके बाद हर दिन अलाम बजने पर कोई आवाज नहीं होगी, मैं सोचने के लिए थोड़ा वक्त देता हूँ अहाँ, वो आलाम फिर से कभी नहीं बजेगा, अगर ये आखरी मनी ओफर हुई तो? हमारे पासपोरे पाँच लाख पचास हजार है, जिने हमने अब तक बचाए रखा है, क्या वो काफी नहीं है? अभी ये चैलेंज खतम होने तक हमें शिफ्ट्स लेनी होगी, ताकि इसे पूरा कर सके, तुम वैसा करना चाहते हो? ओ, ये बहुत ज्यादा पैसे है ठीके गाइस, पैसले का वक्त आ गया, क्या आप प्राइस पूल में पचास हजार अड़ करना चाहते हो, ताकि मैं साउंट को आफ करना हूँ हमें ये बहुत पसंद तो है, लेकिन नहीं हम नहीं करेंगे सच में, आप दोनों टेसला खरीच सकते हो हाँ, पर हम अब भी टेसला खरीच सकते हैं और टेसला खरीच सकते हो मुझे बस एक कार चाहिए ठीके मिलते हैं, पता नहीं कभी, शायद फ्यूचर में कभी डल दी मुलाकात होगी विश्वास नहीं होता हमने ना कहा जिमी ने अभी अभी पचास हजर ओफर किये उन्हें कौन ना कहता उतने पैसो को ना कहना बहुत दुख हो रहा है बाद में वो ठीक हो जाएगा, वो उसे भूल जाएगा शायद हमने सही पैसला लिया है तो अपने रिष्टे को पहले जसा करने के लिए उन्होंने अपनी टीम का एक लोगो बिनाने के लिए खाने का सामान एक साइड में कर दिया और अपनी टीम का नाम रखा दे सूर रैट्स वाँ, मैंने कमाल कर दिया यहाँ, यूर विलकम पर वो काफी नहीं था क्योंकि हूगो परिशान था कि वो यहाँ के लगभग सभी काम कर रहा था जैसे कि मचलियों को खाना खिलाना और टैंक को साफ करना और गार्डन को मेंटेन करना ताकि उन्हें कभी वेजटेबल्स की कमी ना हो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया और जब उनके बीच टेंशन बढ़ते जा रही थी मेरी डे फॉर्टी उफर उनकी मुश्किले कम नहीं करने वाली थी हमारे बंकर में जाने से पहले वक्त है सकर को लाने का नोलन? मैं वही कहने वाला था वो मनी सकर डे फॉर्टी की शुरुवात करने से पहले हे चैनलर, शुरू हो जाओ चैनलर और टरी कभी उपर जमीन पर है और पूरे एक लाग डॉलर्स को वैक्यूम कर रहे हैं जो आपने हारे नहीं है हम कर रहे हैं ये सक हो रहा है और अगले 10 मिनिट में अगर तुम में से कोई भी बाहर जाता है तो वो उस वैक्यूम किये हुए एक लाग डॉलर्स के साथ घर जा सकता है और दूसरा इंसान बाहर नहीं होगा पर अब अपने टीमेट को धोका दे रहे होगे जो की इस बंकर में अकेला पढ़ जाएगा पूरे साथे चार लाग डॉलर्स जीतने के लिए अगर तुम में से कोई जाना चाहता है तो अभी मौका है शायद मैं जा सकता हूँ मैं ही यहाँ पर सभी काम करता हूँ पूरी कुकिंग मैं करता हूँ प्लांस का ख्याल रखता हूँ बूरा ही सही पर में गीटार से एंटर्टेन करता हूँ शायद मुझे जाना चाहिए नहीं, बिल्कुल नहीं शायद मैं जाऊँगा हमें सेवर रैट्स के जैसे एक साथ रहना चाहिए हम ये कर सकते है डूड आखिर तुम्हारा दिमाग जगपे है या नहीं अगर तुम्हें अगली ओफर के लिए हां कहना है तो मैं भी हां ही कहूँगी जो भी होगो चाहेगा, मैं बादा कर रही हूँ मुझे अपी लगता है कि वो बाहर जाएगा ठीक है, क्या तुम में से कोई एक वो एक लाग डॉलर्स लेकर अपनी कार की डिक्की में रखकर घर ले जाएगा मेरा जावाब नहीं है I'm sorry तो मैं जाकर एक लाग डॉलर्स वापस रखता हूँ दस दिन बाद मिलते हैं और हाला कि उन्होंने आखिर में साथ रहने का फैसला किया था यूगो का सिवर राच से मन निकलता जा रहा था मैं करिब करिब बस टूटने ही वाली थी एकदम से मजबूर क्या मुझे उसे जाने देना या चाहिए था यूगो क्या सोच रहे हो तुम तुम थोड़ी अजीब हो तुम मेरे लिए थोड़े जादा ही बेसिक हो मुझे बेसिक रहने में कोई दिक्कत नहीं है मुझे बेसिक रहना पसंद नहीं ठीक है पर वो बहुत घटिया है तुम बहुत बेवकूफ हो उसने अभी अभी क्या कहा लीज मेरे उपर ऐसे मत चिलाओ ये पागलपन है मुझे नहीं लगता वो ये कर पाएंगे अगले चार दिनों तक यूगो और रेन ने एक दूसरे से बात तक नहीं की जो कि मेरे कॉंटेंच के लिए सही नहीं है तो मैंने बंकर में एक नया महमान लाकर चीजों को थोड़ा अलग करने का फैसला किया वो और एक स्कैनर लग रहा है क्या वो यहां किसी को ला रहे है वैसा होगा तो बहुत बुरा होगा मैं और किसी पर भरोसा नहीं कर सकता पर शायद वो हमें जल्दी पता चल जाएगा बहुत धीर जल्दी क्या हाल है हे जिमी इस सीडी से मुझे बहुत डर लगता है मैं तुम्हारे लिए एक दोस्ता है हूँ ओके अपनी आखे बंद करो ऐसा कोई जिसे ऐसी जगहों पर रहने का एक्सपीरियंस है मैं लाया हूँ रायन ट्रॉहां को ये है ओके तुम कुछ ज्यादा ही छूटे लग रहे हो ये सही नहीं है ऐसे शुरुवात नहीं करनी चाहिए थी क्यूकि ये अगले पचास घंटे आपके साथ ही रहने वाला है ये कमाल है अब जो तुम्हें कंटेस्टेंट हो मैं ऐसा नहीं करना चाहता था तुम्हें यूगो रेन की तरह रूल्स को फॉलो करना होगा मैं एक मुसीबत हो ओके तुम्हें ये कपड़े पहने हो अच्छे लग रहे हो और पूरे पचास घंटों के बाद पचास दिन पूरे हो जाएंगे रायन तब तक आपके साथ ही रहेगा मजे करना रुको जिमी नहीं एंजोई रायन है यूगो यूगो मैं रायन हूँ रायन रिनल्फिस हाई मिलके अच्छा लगा मुझे अच्छा लगा दोस्ट ने रूमेट्स ने रूमेट्स गाइस मैं काप रहा हूँ बहुत ही नर्वस हूँ सच कहूं तो मुझे रायन की बैग चेक करनी चाहिए थी क्योंकि मैं कुछ लेका रहा हूँ प्यांसे यह उसके गाने है यह वक्त है हमारे पहले बटन प्रेस का पर मैं तब तक इंतजार करूंगा जब तक वो बटन से ज्यादा दूर नहीं जाते जल्दी से वाश्रूम जाती रहती है कि मुझे विश्वास नहीं हो रहा है कि इन्हें यहां रखते हैं अभी पचास दिन पूरे हुए हैं यूगो और रेन एक दूसरे को बिल्कुल पसंद नहीं करते और यह एक्चुली एक खत्रा है अगर उन्हें यह सो दिन का पूरा दिन बिताने के बाद मुझे ऐसास हुआ कि मुझे यहां लाने की एक वज़ा है यूगो और रेन्ट से हंडर्ड डेस पूरे करवाने हैं तो आज हम करेंगे एक फ्रेंडशिप टेस्ट तो पहला टेस्ट है एक दूसरे के दिल में पूरे साट सेकंड तक जहांकना है ओ माई गॉड ठीक है तुम लोग तैयार हो फ्री डू वन सक्सेस यह है तुमारा फाइनल कोश्चन रेन आखिर तुम यूगो के लिए क्यों जीतना चाहती हो यह उसके लिए कमाल का मौका है और यह मिस्टर बिस्ट का बहुत बड़ा फैन है इसे जीतना ही होगा उन्ह तुम बताओ कि रेंड के लिए तुमें इस चैलेंज को क्यों जीतना है उसकी फैमिली उसकी बहुत मदद करती है और इसलिए कि जो वो चाहे वो कर सके वाव वो सच में अपने पैरेंट्स को रीपे करना चाहती है मैं बस उन्की जिंदेगी बहतर करना चाता हूँ सच में मैं अब रोने वाली हूँ वाव दोस्तों और एक बात याद रखना याप खुद के लिए नहीं एक दूसरे के लिए भी कर रहे हो बिल्कुल सही तो ये पैसे आपके हुए फ्रेंड्शिप टेस्ट कम्लीट तेंक यू तुम पास हो गए रायन की वज़े से चीजे पहले से बहतर होने लगी और जब पचासवा देन आया वाव तुम पार्टी कर रहे हो उन्होंने फीस्टिबल्स का एक चॉकलेट केक बनाया जाहिरा उसका टेस्ट कमाल का था तुम दोनों सच में लाजवाब इंसान हो बदकिस्मती से रायन तुम्हारे पचास घंटे पूरे होते हैं मुझे तुम्हें बाहर ले जाना होगा इस अपॉकलाप्स बंकर से निकलने के बाद पहली चीज मैंने नोलन की फेस देखी और वो बस वापस ही जाने वाला था और अब जो रायन जा चुका है क्या लगता है डे 50 का ओफर क्या होगा मुझे लगता है क्योंकि हम इतनी दूर आये हैं तो तुम टाइम को भी आधा कर दोगे तुम बहुत करीब हो मेरा डे 50 का ओफर है इस टाइमर से आप जितने भी सेकंड्स बचाते हो दस सेकंड्स से कम पुझे वो चलेगा तो चलो कम कर देते हैं आप लोग क्या सोच रहे हैं चलो तो फिर दस सेकंड्स कम कर देते हैं हम इसमें पैसे अड़ करते हैं तांक्यू जीमी यह रहे आपके पैसे 6 लाघ डॉलर्स और अब जो मैंने इसमें पचास हजार डॉलर्स और अड़ किये हैं, मैं एक बार फिर से आपको इस बंकर में छोड़के जा रहा हूँ दस दिन के बाद मिलते हैं ठीके, मिलते हैं जीमी अभी ये डे 51 है और रायन के बिना पहले सुभव अब यहाँ पर बहुत सन्नाट अचाया है अभी अभी हमने हमारे पहले 22 अलाम कानुभव किया वो थोड़ा डरावना था, उसे वैसे कम होते देखना सच में थोड़ा डरावना था रायन के बंकर में शांती लाने के बाद यूगो और रेन के रिष्टे में फिर से एक बार दरार आने लगी मैं साफ साफ बता दी हूँ यूगो हमारे पास इसके लिए चार्जर नहीं है और इस बैटरी को मैं अभी खाली करने वाली हूँ और पहले से ही इतने छोटे से बंकर में यूगो को अपने लिए एक जगह ढूंने की जरूरत पड़ गई वहाँ फ्लोर में थोड़ी सी स्टोरे स्पेस है जिसे मैंने एक अपनी केव में बदल दिया है ताकि मैं चिल कर सकूँ नो गहल सलाओ मेरे पास स्नैक्स है मेरी बुक्स है और मेरा सोफा म्यूजिक के साथ पेंट करना बहुत बढ़िया लगता है क्या तुम यहां केव में आना चाहोगी रेन क्या मुसीबत है और जैसे दिन बीते यूगो और रेन के बीच की टेंशन उनसे और ज्यादा गलति मॉर्निंग फीशेज यहां आजाओ खाने का टाइम हो गया आ रही हो चलो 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 तुमने बहुत वक्त लगा दिया मैं इसलिए तीन लाग नहीं गवाने वाला क्योंकि रेन का दिमाग गेम में नहीं है मेरी नॉर्मल लाइफ कैसे थी वो मैं सच में भूल रही हूँ इस बंकर में आखे खोलना ऐसा है जैसे मेरी नॉर्मल लाइफ कभी नहीं थी लगता है जैसे ये कभी भी खतम नहीं होने वाला पर चाहे कुछ भी हो जाए यूगो और रेन मुझे अपने पैसों को आग लगाने से बार-बार रोकते रहे और आ गया डेज सिक्स्टी मैं देखना चाहता था कि मैं उनकी लालच को और बढ़ा सकता हूँ या नहीं देखते हैं इस बार बटन कौन दबाएगा मैं जीत गया मैं जीत गया मैं जीत गया और नहीं मुझे नीचे कुछ तो गिराना है क्या तुम थोड़ा दूर हट जाओगे उसके लिए सौरी मेरा डेज सिक्स्टी का ओफर मैं आपको दूँगा ये पूरे पचास हजार डॉलर अगर आप मुझे हलाम दिन में तीन बार बजाने दोगे ना कि बस एक बार जब तक ये चैलेंज खतम नहीं होता मैं आप दोनों को सोचने देता हूँ पर क्या पता अगर वो ऐसे आते रहे तो तब आखिर कैसा होगा ठीक है हम इस पचास हजार के साथ क्या करने वाले है क्या मैं इन्हें आपके बैंक अकाउंट में डालू या फिर नहीं नहीं सच में तो मैं ये पैसे लेकर जाता हूँ और क्योंकि ये मेरे बंकर में पूरे दो महीने पहले आए थे और डे 61 आते आते मौसम काफी बदल गया था और साथी में उनका सबर भी मैं पूरा दिन देन से उठने के बाद एक ही जगब पर रहकर परेशान हो गई हूँ मुझे अब नॉर्मल नहीं लग रहा इसमें मजा भी नहीं आ रहा अब मैं और पढ़ना नहीं चाहती लिखने की इच्छा नहीं ये पेंट करना भी नहीं अच्छा लगता पहले जो मज़ेदार हुआ कर जाता वो बोरिंग लगता है एक साथ एक ही जगह पर पूरे साथ दिन बिताने के बाद यूगो को अपनी खुद की केव में अकेले रहने की आदत सी हो चुकी थी मैं मेरी केव में जाकर पढ़ते वे थुड़ा वक्त बिताऊंगा तुम पूरे दिन पढ़ रहे हो यूगो शायद मैं जितना पढ़ता हूँ उसे देखकर रेन को बहुत दुख हो रहा है पर मैं उपर जाकर पजल पूरा नहीं करना चाहता क्या? उसने कुछदर के लिए पढ़ना बंग कर दिया शायद मुझे उसकी बुक्स चुपानी चाहिए यूगो का अटेंशन पाने के लिए रेन को मामला अपने हाथों में लेने की जरूरत पड़ी तुमने मेरी बुक्स चुपाई है? मैंने तुमारी बुक्स चुपाई? नहीं मुझे पता है तुम मेरे साथ मजाग कर रही हो लेकिन मेरे पास वहाँ और बुक्स है मुझे लगा कि वह वहाँ है अरे जरा सोच के तो देखो अब वो मुझे चिड़ाने की कोशिश कर रही है जूट नहीं कहूंगा लेकिन मुझे बहुत गुसा आ रहा है अब मुझे जिमी की डे 40 के आफर यहाद आ रही है मैं वो ले सकता था पर मैंने नहीं कहा क्योंकि मुझे और पैसे चाहिए थे तो यह सोच कर कि अब मेरे पास कोई और आप्शन नहीं है क्योंकि मैंने रुकने का फैसला किया क्या पता यह मुझसे होगा या नहीं यूगो की आवाज में छुपा पच्टावा सुनने के बाद मैंने डे 70 पर ऐसा आफर लाया जो उसके लिए बिल्कुल ही परफेक्ट था पर हमेशा की तरह सबसे पहले हमें वो बटन दबाना होगा तुमने बंद कर दिया यह तुमने क्या कर दिया उनके लाइट्स पंद कर दो क्या हाल है हम बढ़िया है तुम कैसे हो अफर बताने से पहले मुझे आपको अलग करना होगा यूगो तुम उपर जाओ और रेन तुम पैसों के पास अब बनानी होगी एक दीवार यह परदे मुझे परिशान कर रहे है यह क्या चल रहा है क्या होने वाला है हे काल जल्दी से पैसों को सक करो दो लाग खीच रहे हैं हम अभी इस छै लाग डॉलर्स के प्राइस पूल से पूरे दो लाग डॉलर्स खीच रहे हैं और बिल्कुल मेरी पिछली ओफर की तरह अगर कोई बाहर जाता है तो एक लाग डॉलर्स उसके हो जाएंगे शायद मैं जाने वाला हूँ नहीं नहीं जा सकते तुम में से एक जा सकता है इन पैसों के साथ तुमने वो ओफर फिर से लाया हाँ पर इस बार आप ले जाओगे पूरे दो लाख डॉलर्स वो भी दूसरे इंसान को बाहर किये बिना पर यह डे फॉर्टी की ओफर की तरह नहीं है इस बार मैंने आपको अलग कर दिया है तो इस बार वो तुम्हें जाने से रोक नहीं सकती अगर तुम जाना चाहो तो यह तो कमाल है जीमी मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हो तुम रेन पर एहसा नहीं करोगे क्योंकि अब तीन लाख के लिए कंपीट करने के बदले जो कि तुम दोनों जीतोगे अगर तुम यहां रहते हो तो अब वो जीतेगी पूरे चार लाख डॉलर्स तो तुम्हारे जाने से उसकी मदद होगी मैं उसे एक लाख जरूर देना चाहूंगा पता नहीं लगरा कि वो जाने वाला है पता नहीं अगर मैंने इन दो लाख को मना कर दिया तो खुद को माफ कर पाऊंगा या नहीं और उसके बाद भी चैलेंज हार गया तो और जब तक वो फैसला लेते हैं कि उन्हें वो दो लाख डॉलर्स चाहिए या नहीं मैं आपको बताता हूँ इसके लिए बहुत बुरा वक्त है और ये गेम अच्छे से दिखाने के लिए मुझे उपर जाना होगा मॉन्स्टर हंटर नाव हमें एंक्रेज करता है कि हम बहार जाएं और मॉन्स्टरस को ढूंडे सचो आप एक डॉग को घुमाते घुमाते मॉन्स्टरस को हंट कर सकते हो या फीस्टिबल्स खरीदते हुए भी मॉन्स्टरस को ढूंड सकते हो वैसा कभी नहीं हो सकता पर तुम मॉन्स्टरस से लड़ सकते हो मौन्स्टर हंटर नाउ ने मुझे दिया है मेरा अपना एंड गेम क्वेस्ट जो की 30 दिनों तक अवेलेबल है प्लास, मिस्टर बीस स्वोर्ड्स, शील्ड्स और दूसरे इंड गेम आइटम्स डिस्क्रिप्शन के लिंक पर क्लिक करें या QR कोड स्कान करें और मौन्स्टर हंटर डाउनलोड करें मिस्टर बीस्ट हंट कोड से स्पेशल आइटम्स को फ्री में पाए मेरा क्वेस्ट सिर्फ अगले 30 दिनों तक अवेलेबल है तो जरा जल्दी कीजिए मैंने पहले ही एक लाग गवाय है और यह उसके दो गुने है और याद रहे अगर कोई बाहर नहीं आता तो अभी भी इस बंकर में पूरा एक महीना रहना होगा क्या तुम्हें अपने परिवार से मिलना है क्या तुम्हें सूरज की रोशनी देखनी है और सबसे जरूरी क्या तुम्हें बंकर के दूसरे इंसान की फिक्र है और चाहते हो कि वो एक और लाग जीते फूरे दो लाग डॉलर्स जीतने का ये आखरी मौका है हम नीचे आ रहे हैं वो अब भी वहा हो ये हो नहीं सकता और अब मैं ये परदे निकालने वाला हूं और देखते हैं कोई गया या नहीं तुम में से कोई भी नहीं गया क्या अरे वा क्यूंकि दोनों में से कोई नहीं गया ये रहे तुम्हारे दो लाग डॉलर्स वापस मिलता हूं अगले दस दिन में मैंने अभी अभी 2,000,000 को ना कहा मैं हैरान हूँ कि तुमने ना कहा उम्मीदे तुम्हें पश्टावा नहीं होगा क्योंकि वो नहीं सुनना चाहिए हाला कि उनमें से कोई नहीं गया पर पैसे ही थे जो उन्हें साथ बंद हे होए थे क्या तुम्हारा होने के बाद मेरे ले थोड़े एकज़ो और चोरीजो बनाओगा मैं बहुत परेशान हूँ मैं हर दिन एक ही चीज़ करकर के परेशान हो गया हूँ मुझे रेन की मदद करने में दिक्कत नहीं है अगर अभी जिमी नीची आकर मुझे ये कहे कि यूगो तुम अभी जा सकते हो ये लो दस हजार डॉलर्स तो शायद मैं वो ले लूँगा रेन के साथ इतना वक्त बिताने के बाद यूगो बहुत ऊप गया था और उनके ब्लांट्स लिटरिली सड रहे थे और रेन अपने हाथ गंदे नहीं करना चाहती थी यूगो के बाल खराब करना आखरी स्टेप था और उसकी हिम्मत पूरी तरह से तूट चुकी थी शायद मैं जाना चाहता हूँ तो फिर जाओ वो पैसे जल जाएंगे और हम दोनों कुछ नहीं जीतेंगे मैं बता सकता हूँ कि उन्हें परिशानी हो रही है तो देखते हैं मेरी अगली आफर उन्हें खुश करती है या और परिशान करती है मैं आप दोनों से एक सवाल पूछूँगा और अगर आपने सही जवाब दिया तो मैं वो बटन अगले 10 दिनों तक नहीं दबाऊंगा मतलब 10 दिनों की छुटी 10 दिन का ओफ बहुत कमाल का होगा पर अगर जवाब गलत हुआ तो मैं टाइमर से 10 सेकंड कम कर दूँगा ओ, शायद मैं जानता हूँ कि तुम क्या कहने वाले हो और वो सवाल है किसका टेस्ट बहतर है फिस्टिबल्स चॉकलेट बार या हर्शीज चॉकलेट बार जवाब आसाने, फिस्टिबल्स शही कहा, ये बहुत बढ़िया है ये तो आसान था, अब अगले 10 दिनों तक मैं वो लाल बटन नहीं दबाऊंगा तुम्हें नींद पूरी कर लेनी चाहिए, क्योंकि डे 90 इतना असान नहीं होगा तुम दोनों से बाद में मिलता हूँ तुमने सही कहा, तो 10 दिन बाद मिलते है टाइमर उन दोनों के बीच इतनी ज्यादा टेंशन होने के बाद भी अलाम को निकालने से हो सकता है कि ये दोनों फिर से एक दूसरे के करीब आना शुरू करें चुकि अब वो अलाम नहीं है तो मैं कुछ भी कर सकती हूँ और मैं वही कर रही हूँ और आज का menu है डोनट्स रेन ने कहा था कि वो कभी भी कुक नहीं करेगी और देखो, मेरी रूममेट वहाँ पर डोनट्स बना रही है दोस्त, और वो बढ़िया लग रहे है ठांक्स यूगो, ठीके, ये रहे हमारे डोनट्स टेस्टेस, फेस्टिबल्स, चॉकलेट कवर डोनट्स ओ, माइ गॉड, फेस्टिबल्स बहुत ही बढ़िया है और क्यूकि फेस्टिबल्स ने अकेले ही उनकी दोस्ती बचा ली, इसलिए बाकी के कुछ दिन आराम से निकल गए इसलिए हर दिन का बचा हुआ एक्स्ट्रा टाइम उन्होंने आने वाले दिनों के लिए तयार होने में लगा है मैं ऐसा करना चाहिए कि डे 90 के लिए तयार होना चाहिए चलो थोड़ी गेम प्लानिंग करते हैं और पक्का करते हैं कि हम जीतें मैं यूगो सर्क कहकर टाइम गिनूंगी कि बंकर के लिए अलग-अलग एरियाज हैंड स्कानर तक जाने में कितना वक्त लग सकता है MP3 प्लेयर में स्टॉफवज भी है जो रायन ने दिया है चलो 2.61 ओ ओके ओके चलो 4.09 अभी 5 के अंदर Go, 3.87, 3.57 3.39 Day 9200, वह एक जंक जैसा होगा सक बनो या घर जाओ मैं सक बनने वाली हूँ क्योंकि मैं घर नहीं जाने वाली है आने पर टाइमर फिर से आ जाएगा, पर इतनी ट्रेनिंग के बाद हम ये कर लेंगे, वो साइन निकालने का वक्त आ गया, ओ, वो रहा वहाँ, ये ओफिशली डे नाइन्टी है, जिसका मतलब है, दस दिनों में ये पहला बटन पुछ होने वाला है, वो अलाम दोबारा शु पूरे साथ लाग डॉलर्स, और इन पैसों के बदने, मैं आपके टाइमर में कुछ और वक्त आड करूंगा, जिससे बीस सेकेंड बढ़कर हो जाएंगे, पूरा एक मिनट, लेकिन हर दिन जब भी आप हाथ स्कैन करोगे, तब ये टाइमर रीसेट नहीं होगा, और ये ए सख्त बनो या घर जाओ, जिमी, हमने फैसला कर लिया है, आपने क्या फैसला लिया है, हम ये करने वाले है, अब पीछे नहीं आट पाओगे, मैं पैसों को आड़ कर रहा हूँ, सक्त बनो या घर जाओ, अब ये लगे होने वाला है, जिमी, उन्हें दस दिन बाद मिलता चुकी हमारे पास है, पूरे साथ लाग डॉलर्स वो भी दा उपर, और हमारे पास सिक्स्टी सेकंड्स है, शायद फिर से डेकोरेट करना चाहिए, हमें ऐसे सेटिंग करनी होगी कि हम स्कैनर से एक फूट से ज़्यादा दूर न हो जाए, हमने जरूरत का सारा खाना भी य यहां तक आ गये है, देखते हम हमारे नए सेटिंग एरया से अलाम कैसे ओफ करते हैं, वन पॉइंट वन वन यह कमाल का था, हर एक सेकंड बहुत जरूरी है, वो दरे हुए थे कि हम वो बटन दबा देंगे, वो दोनों लिटरिली पूरा दिन उन हैंड स्कैनर के पास ही इ इसका मतलब था एक नया दिन और हमें बस इंतजार करना था उनके सोने का, वो लिटरिली सोय हुए थे और उन्हें बस दो सेकंड लगे, वो हमारे जाल में नहीं फसे, पर मैं जानता था कि किसी एक पॉइंट पर उन्हें बाथरूम तो जाना ही होगा, तो मैंने उस पल का इंतजार किया कि कब उस स्कैनर से ज्यादा से ज्यादा दूर हो जाए, बढ़िया, बढ़िया, तुम तो एकदम उड़ कर ही आई, चीक है, शायद हम बाथरूम ब्रेक तो ले ही सकते हैं, माफ करना, यह वापस आजाओ, जुरत भी मत करना, वापस यहाँ आजाओ, एक औ पर कदम मत बढ़ाना, सुनो योगो, जलो, चलो, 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 चल दि, चलो, चलो, पांच सेकेंड में में पहुच गया, लेकिन यह स्लो था, अब तुम्हे बाथरूम जाने की इजाज़त नहीं है, अब से सचमे में चाहती हूँ कि वो हमारा एकलता फाइव सेकेंड अला वो कितनी दूर जा सकता है और कितनी दूर नहीं जा सकता ये रही वो लाइन रेन का बाथरूम रूल दिखने में जालम लगता है पर अगले कुछ दिनों तक उसने यूगो को अलाम के लिए ट्रैक पर बनाए रखा पर डे 98 पर यूगो ने पहले की तरह बरताव करना शुरू कर दिया यूगो, यूगो चलो, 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 चल्दी, चलो, चल्दी, चलो कितना वक्त लगाया? 6.01 यूगो, तुमने 6 सेकंड की टाइम लिमिट पार कर दी थी जितना तेज हो सके उतना आया अब तक का ये सबसे लंबा वक्त था जो हमें अलाम बन करने में लगा क्योंकि तुम बात्रूम के अंदर थे तुम्हें प्रॉबलम नजर नहीं आ रही तुम्हें वो नजर आ रही है और इतने टेंशन की बीच यूगो ने अपने दिल की बात बताने की कोशिश की रेन नहा रही है और ये आखरी मौका है कि मैं उसके बारे में बात कर सकता हूँ वो भी साफ साफ जाहिर है कि पहले ये इतना आसान नहीं था क्योंकि वो एक अंजान इनसान थी और हम दोनों पूरी तरह से अलग-अलग लोग थे सीरियसली मैं कभी भी इसे किसी और पार्टनर के साथ नहीं कर पाऊंगा मुझे खुशी है कि मुझे ऐसे इनसान के साथ यहां भेजा गया जो मेरे जितना ही जीतने की कोशिश कर रहा है और मुझे बहतर बना रही है हे दूर, सुनके अच्छा लगा वो तुम्हारे सुनने के लिए नहीं था पर मुझे बहुत पसंद आया, हम दोनों ने इस चैलेंज में बहुत कुछ एक साथ फेस किया है हम दोनों ने जीतने की ठान ही लिए है जैसा कि हम शुरू में ही एक दूसरे के साथ लड़ने में लगे रहे थे किसी की सुनते भी नहीं थे पर एक बार पहचान होने के बाद हम बस जीतने के बारे में ही सोच नहीं रहे थे हम ये सोच रहे थे कि मैं ये तुम्हारे लिए जितूँगा और तुम मेरे ली। सही का नाँ वैपी डेए 100 मैं नीचे जा रहा हूं एक आखरी बार बस यहां कोई बाम ना डाल दें शाह आए अंध्रेड देज़ सर्भ इसके लिए तुम दोनों तयार हो दोस्तं हम तयार है है काल हं बर्त अब बैंट दबाओ अब तोम दोनों को ज्यारा यह था लिएगा है कर t करो ताइम वेस्ट मत करो योगो कमाल यह बहुत है तुम दोनों जीत गए सौ दिन पूरे हुए चलो उपर चलते हैं यह बहुत कमाल का है यह पहली बार सूरज की रोशनी देखने वाले हैं सौ दिनों के बार मुझे यकिन नहीं हो रा Oh my God! Oh my God! मैंने आपको बहुत मिस किया वादे के मुताबिक यह रहे तुम्हारे साढ़े तीन लाग डॉलर्स और रेन यह रहे तुम्हारे साढ़े तीन लाग आपसे बाद में मिलता हूँ थैंक यू फू वाचिण